कि प्लास्टिक्स एंड अद्दा यंबार्मेंट टॉपिक में आपके बायो डिग्रिडेवल मैटरियल गूपडा कि आपकी जो बायो डिग्रिडेवल मैटरियल होता है उन पर आपके यह बैक्टेरिा वहां यह क्या करते हैं想 करते हैं जिससे वो जो petrol होते हैं कौन से ? बायो डीकडरेवल जो होते हैं easily क्या हो जते हैं ? दिकंपोस हो जाता है किनके कारण ? उन बैक्तिरियाओं के action के कारण पर जो आपके नअन बायो डीकॡरेवल जो material होते हैं उनको कई साल लग जते हैं डिकंपोस होने में जो हमने कल पड़ा था अब इसी क्रम में हम आगे चलते हैं और देखते हैं plastics and the environment में आपकी जो plastics होते हैं environment को किस प्रकार से प्रभावित करते हैं उसी क्रम में हम इसको आगे पड़ते हैं देखिए since plastics takes several years to decompose तो जो plastics होते हैं उनको कई साल लग जाते हैं किसमें कई साल लग जाते हैं decompose होने में क्या होने में decompose होने में अब गटित होने में कई साल लग जाते हैं it is not environment friendly अब यह क्या होते हैं environment friendly तो है नहीं है कैसे नहीं है यह environment friendly नहीं है परियावन मित्र है नहीं It causes environment pollution और यह क्या करते हैं जो environment होते हैं आपको जो परियावरान होता है उसको pollute करते हैं तो pollution का कारण बनता है कौन यह plastics होते हैं जो आपके besides the burning process in the synthetic material is quite slow अब देखें कि जो burning process होती है यह जो synthetic material है आपके जिसे plastics है तो इनकी जो burning process है है इनको जलाने की process होती है वो क्या होती है बहुत slow होती है It does not get completely burnt easily अब यह क्या होते हैं आसानी से जलते भी नहीं है क्या होते हैं आसानी से जलते भी नहीं है completely In the process it releases lots of poisonous fumes into the atmosphere causing air pollution अब क्या है यह आसानी से जलते नहीं है और इसी process में यह क्या रिलीज करते हैं कई सारा poisonous fumes रिलीज करते हैं मतलब जो चेहरीला दुआ जो होता है उसको क्या करते है atmosphere में रिलीज करते हैं और फिर यह क्या कारण बनता है आपका air pollution का कारण बनता है तो आपके synthetic जो यह हैं कौन से plastics जो है आपके synthetic material है इनको क्या है बहुत time लगता है और burn में क्या है पूरी तरीके से होते नहीं है तो इसलिए यह क्या करते है atmosphere में क्या रिलीज करते हैं poisonous fumes को रिलीज करते हैं और जो आपका air pollution का कारण बनता है इसी से क्या होता है आपका air bio production होता है how can this problem be solve अब इस problem को किस प्रकार से solve किया जाए कोई तो कारण हो या कोई तो आपके पास उपाय होंगे जिससे हम इसको solve कर पाए तो देखिए आगे आगे क्या दिया हुआ है आपके have you ever seen a garbage dump where animals are eating garbage आपने garbage जो dump देखा है क्या जो धेर होता है आपका garbage का जहांपे क्या होते हैं यह जो animals होते हैं क्या करते हैं eating garbage वो क्या करते रहते हैं garbage को खाते रहते हैं आपने देखा होगा कई गाये जो होते हैं जानुमर होते हैं कुते ह तो बगर आना तो क्या करते रहते हैं खार्वेश को खाते रहते हैं एकारश इंड़ l7 the food waste अब इस प्रासेस में कि जो वो इतिग फूड वेस्ट प्रूड िचो 10 वेस्कों कर रहे हैं उसमें क्या होता देखीए ते श्वलो मैटेल लाइक polythene bags अब वो क्या करते हैं आपके जो polythene bags होते हैं उनको निगल जाते हैं swallow materials like polythene bags and wrappers of food और जो wrappers of food होते हैं जिनको आप फैक देते हो नो इदर जैसे chips बगएरा के wrappers होते हैं तो उनको निगल जाते हैं तो उससे क्या होता है वो उनको निगल जाते हैं तो क्या आप इमेजन कर सकते हैं इसके परिणामों को तो इससे क्या परिणाम उनको प्राफ्ट होते होंगे मतलब इससे उनको क्या नुकसान होता हूँ क्या आप सूर सकते हैं क्या केंदा देखिया गया तब प्लास्टिक मेटरिल चॉक्स ते रैस्पिरेटरी सिस्टम्स आप दीज अनिमल्स अब जो आपके यह प्लास्टिक मेटरिल होते हैं जो आपके क्या है पड़ हुए होते हैं जिनको यह अनिमल्स स्वैलो कर लेते हैं उ forms a lining in their stomach and can be the cause of their death और कारण क्या बन जाता है उनकी death का कारण बन जाता है उनके जो respiratory system को चौक कर देता है उससे क्या बता है वो सास नहीं ले पाते हैं और उनकी death का ये कारण बन जाता है, कौन ये आपके plastic material, तो ये क्या है, परिणाम है ना इनकी, किससे क्या परिणाम निकला देखोगा न, तो उनका जो respirator system है, वो चौक हो गया, इससे उनकी death हो जाती है, अब आप polybags जो होते हैं, उनको क्या पटक देते हो, इदर उदर पटक देते हो, उससे क्या होता है आपका, लापरवाई से पटक देते हैं, आप खाया आपके और इदर उदर फैक देते हैं, तो ये कितनी लापरवाई करते हैं आप लोग, And they are responsible for closing the drains और जो drains होते हैं, जो निकासी के जो आपके source होते हैं उनको क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं Sometimes we are very careless और कभी-कभी कम, कभी-कभी हम कैसे हो जाते हैं careless हो जाते हैं, लापरवा हो जाते हैं And throw the wrappers of chips और हम क्या करते हैं जो आपके chips के जो wrappers होते हैं और जो biscuits होते हैं और जो other eatables होते हैं उनको क्या कर देते हैं, रोड पे डाल देते हैं और जो पार्क में डाल देते हैं और खाप पे डाल देते हैं आप ये picnic जो places होते हैं, वापे डाल के चले जाते हैं आप पिकनिक मनाने गए और मापी क्या कर देते हो ठैक देते हो उनको तो ये सही है ग्यान नहीं ये न तो इससे क्या बता है आपकी फिर जो एनिमल्स उनको खाएंगे उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो चौक हो जाएगा और जो उनकी डैद का कारण बनता है तो एक अच्छा नागरिक होने के लिए ये एक अच्छे नागरिक अगर हम फर्ज देखें तो हमारा फर्ज क्या बनता है कि हम उनको इस प्रकार से न बटके हाना ताकि एनिमल्स को किसी प्रकार का नुक्सान ना हो शुड्वी नॉट थिंक ट्वाइस बिफोर दूइंग सो तो शुड्वी शुड्वी नॉट थिंक ट्वाइस बिफोर दूइंग सो क्या में नहीं सोचना चाहिए ऐसा करने से पहले ना बार बार नहीं सोचना चाहिए हमें क्या हम ऐसा क्यों कर रहे हैं As a Responsible Citizen, what measures do you suggest to keep public places clean and free of plastic? As a Responsible Citizen, अगर एक Responsible Citizen नागरे की बात करे हम, As a Responsible Citizen के रूप में, तो what measures do you suggest, तो आपको क्या measures suggest कियाते हैं? कि आप आपकी जो Public Places उनको कैसे रखें? Clean रखें, और कैसे रखें? Free of Plastic रखें, है ना? बनता है ना, आपका Responsible Citizen के रूप में, कि आप जो Public Places हैं, और जो आपके, आपका जो Environment उसको कैसे रखें, आप Free of Plastic रखें, ओके? तो आगे देखते हैं, Avoid the use of Plastics as far as possible. अब जितना हो सके, आपको क्या करना है? Plastics का क्या करना है? कम use करना है, ओके? उनको क्या करना है? Avoid ही करना है उनका use. Make use of bags made of cotton और jute, आपको किसका use करना है? ऐसे bags का use करना है, जो आपके cotton और jute से बने हो, मतलब आपके जो Natural Fiber से बने हो हो. When you go for shopping, जब आप shopping के लिए जाते हैं. The biodegradable and non-biodgradable beds should be collected separately. जो viral degradable, जो material है आपके और जो non-biodgradable जो best है, उनको आपको अलग-अलग separate करना चाहिए. तो उससे क्या होगा? आपको उनको अलग separate करना असान हो जाएगा, अलग-अलग रखेंगे. उनको तो आसानी होगी है, उनको अलग से collect किया जाए. एक में आपके बाइव डिकडेवल है, एक में आपके non-biodgradable beds should be and disposed of separately. और उनको डिस्पोज करना है, तो उनको डिस्पोज करना है, तो फिर इस से क्या होगा आसानी हो जाएगा, एक तरफ आपका बाइव डिकडेवल है, एक तरफ आपका non-biodgradable है, तो आपको क्या करना है, तो आपको बाइव डिकडेवल थे करना है, तो आपको क्या करना है, तो आपको क्या करना है उनको separate करना है और उनको dispose करना है, okay, can you suggest some other ways in which you can continue towards reducing the use of plastic material, क्या आप suggest कर सकते हैं, कुछ other ways, दूर्से तरीके, इन विच जिसमें आप you can contribute towards reducing the use of plastic आप contribute करते हो किसमें reducing the use of plastic metal प्लास्टिक जो metal है उनका reduce उनका कम use कर सके हैं तो यह हो जाता है आप suggest कर सकते हैं आप तरीके बता सकते हैं कि कौन कौन से तरीके वो ऐसा हो सकते हैं इस्eze is better to recycle plastic waste आप देखिए अच्छा क्या होता है it is better to recycle plastic waste जो आपके plastic waste है उनको recycle को के जाए उनको recycle के जाए यह कूए तो उपर question आया था ना उसका आंसर नीचे मिल रहा है, कि अच्छे तरीका क्या हो सकता है, कि आप उनको recycle करें, किसको plastic waste को, most of the thermoplastics can be recycled, जो आपके जादतर जो thermoplastics होते हैं, हमने पढ़ना थर्मoplastics और thermosetting plastics, तो जो thermoplastics होते हैं, वो जादतर कैसे हो जाते हैं, आपके recycle हो जाते हैं, आसानी से, make a list of items that can be recycled, आपको एक list बनानी है, जिसमें आपको क्या करना है, ऐसी material रखने हैं, जिनको recycle आसानी से किया जा सके, however during recycling certain coloring agents are added, और क्या होते हैं, देखिए, however during recycling, जब भी आप क्या करते हैं, recycle करते हैं, तो आपको क्या करते हैं, देखिए उसमें, कुछ निश्चित जो chemical को, उनमे color जो agent होते हैं, उनको add किया जाता है, उनमें क्या करते हैं, जब recycle किया जाता है, उन प्लास्टिक वैस्ट को, तो उनमें क्या किया जाता है, निश्चित color agents को मिलाया जाता है, इस लिमिट इस यूजे इस इस पेसली फोर स्टोरेज ऑफ फूड, और यह जो limit हैं आपकी किस होते हैं उन्हीं से तैयार होता है उनमें color agent मिला देते हैं उससे क्या जाता है अलग-अलग प्रिकार के आपके container बन जाते हैं और उनको आप किसमें यूज मिलेते हैं food को store करने में as a responsible citizen remember the five-hour principle अब एक आपको क्या है एक responsible नागरिक के तौर पर आपको five-hour principle क्या करना है याद रखना है और वो five-hour principle कौन सा हो सकता है उसको भी देखते हैं देखें कि five-hour principle क्या है five-hour principle है आपका एक तो reduce मतलब आपको five बढ़े हाद रखने एक तो reduce, reuse, recycle, recover and refuse तो अब देखें reduce क्या होता है reduce मतलब आपको क्या करना है उनका उपयोग कम करना है reduce करना है रियूज उनको आपको दुबारा use कर सकते हैं तो reuse करना है रिसाइकल करना है मतलब उनको आपको रिसाइकल करना है दुवारा से उनको चक्रित करना है चक्रित मतलब उनको आप दुवारा यूज में ले सके इस प्रिकार से उनको रिसाइकल करना है recover उनको पुने प्राप्ति करनी है उनकी and refuse और उनको उपयोगी नहीं करना है हो सकते तो उपयोगी नहीं करना है refuse करना है develop habits which are environment friendly और आपको habit कैसी habit आपको develop करनी है environment friendly मतलब पर्यावाण जो मित्रत है पर्यावाण सी मित्रता वाली आपको क्या रखना है habit को बनाए रखना है develop करना है तो यह फाइवर प्रिंसिपल है आपके जो आपको एक responsible citizen होने के नाथे आपको यह याद रखने होता है अब आगे देखते हैं अब यह फाइवर वाइस क्या है देखिए फाइवर जो आपका रेशा है इसके बारे में बता रख रखा है आपको शुक्तिक बारे में घर करना है उंको चला टाला नाधियाह भगधा है तो आप evas cotton carry bag और jute bag while going for shopping और जब भी आप shopping करने जाते हैं तो आपको क्या करना है एक carry करना है कौन सा बैग होगा वो जूट का बैग या तो cotton का होगा या जूट का होगा जो आपकी natural fiber से बना हुआ है तो फिर वो ही हो जाएगा आपका क्या what time लगेगा उसको बैश क्या होने में डिकंपोज होने में फिर आपको फिर वो environment को क्या करेगा नुक्सान पहुंचाएगा तो इसलिए क्या है आपको natural fiber से बने हुए जो bags है उनको आपको यूज मिलेना है जैसे cotton से बने हुए या फिर जूट से बने हुए try to minimize the use of plastic materials आपको जितना हो सके plastics का use कम से कम करना है example भी दे हुआ है use a steel lunchbox instead of a plastic one तो आपको तो इस्टिल का क्या लाना है लाना है तो जब भी आप स्कूल में आओगे तो आप क्या ले क्या आओगे इस्टिल से बना हुआ लाओगे ना कि प्लास्टिक का क्योंकि आपकी जो प्लास्टिक्स होते हैं आपको पता है किस प्रकार से कैसे होते हैं एंबारेंट्ट्च करना नहीं हो सके इनका यूज कम करना है जितना हो सके कम यूज में करना कोई मजबूरी है तो अलग बात है तो आपको एक responsible citizen होने के नाते आपके ये 5R principle आपको mind में रखना है और आपको environment को safe रखना है जितना हो सके आपको plastics को कम use में लेना है और आपका जो 5R principle है जिसमें आपके reduce, reuse, recycle, recover and refuse इस 5R principle को आपको mind में रखते हुए आपको आपका जो environment है उसको क्या करना है अच्छा रखना है safe रखना है तो ये आपका chapter finish होता है अब इसकी question answer जो है हम next video में देखेंगे